हेलो दोस्तों गुड मॉर्निंग आपका अपने यूटूब चैनल एस बी क्यूरियस पर स्वागत है देखेगा दोस्तों आज से हम स्टार्ड करने वाले हैं आप लोगों के लिए क्लास नाइन्थ की मैथ में हम एकदम बेसिक से एकदम सुरुवात से शुरू करेंगे और बहुत बिस्तार से ले चलेंगे क्लास 9, 10, 11, 12 इन कच्छाओं में हमें बहुत बिस्तार से पढ़ने क्याव सकता होती है यही वो कच्छाएं हैं जहां पर हम ध्यान पूर्वक अगर पढ़ने पूरे बिस्तार से तो हमें पूरे लाइफ में पढ़ाई के पिरिड में कभी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है और बच्चे ज्यादा तरी ही पर लपरवाही करते हैं जो कि आप लोग को नहीं करना च पूरा होते होते आपको यह लगनी लगेगा कि आप खुद से क्लास 10 की मैथ लगा सकते हैं ठीक तो देखेगा हम जो पढ़ाने वाले हैं क्लास 9 की मैथ में जो है हम लेंगे राजियू प्रकासन की मैथ की बुक जो की NCIT बेस्ट है और इसमें पहला चैप्टर होगा संख् नंबर का question ठीक इसमें से आपको साथ नंबर के question पूछे जाते हैं और हम जो है जो ए राजियू प्रकासन की बुक है इसमें जो sequence दिया गया है उसी sequence के आधार पे हम आप लोगों को पढ़ाएंगे ठीक और देखे गया इसमें जो उदहरड example जो है उन सभी को भी हम solve कराते हुए चलेंगे और बाकी जो आपकी personality दिया है एक दस्मलो एक जो exercise दिया हुआ है उसको भी हम आपके सारे question एक-एक question हम आपको कराएंगे और आप लोगों के लिए कुछ परड़े हम work दिया करेंगे कि आप लोग इसको solve करेंगे इसको कोशिश करेंगे और उसके answer देंगे और आप लोगों के लिए हमारा जो mobile number रहेगा जो mobile number है उसके WhatsApp कर सकते हैं किसी भी question में कोई problem आये कोई भी दिक्कत हो आप question की photo वेजिए और हमारे पास भेजिए हम उसका solution देंगे आप लोगों को ठीक तो चलिए आज हम स्टार्ट करने वाले हैं संख्या पद्दती number system जो प्राकृतिक संख्या पर अधायर तो पूरी चैप्टर में दिया गया है देखेगा अब आपका आता है कि प्राकृतिक संख्या क्या है प्राकृत संख्या नेचुरल नंबर नेचुरल नंबर देखेगा प्राकृतिक संख्या क्या होती है वे संख्या है जिन से हमकिसी वस्तु की गढ़ना करें या किसी वस्तु को हम गिन सकें उन्हें प्राकृतिक संख्या कहते हैं जैसे कि आप लोग की क्लास में कुछ बच्चों के कुछ लड़कियों की संख्या होगी तो आप लोग उनको गिंती करने के लिए उनकी गढ़ना करने के लिए जिन संख्याओं का प्रयोग करते हैं वही प्राक्रतिक संख्या होती हैं अब आप लोग किन संख्याओं पुन्कि आप торовन करोड को न hm5 6 7 ऐसे करते हुं में आप लोग कहां तक जाते हैं इंफिंटिव मतलब अनंद क्योंकि आप लोग इसको गिंती पोई चले जाएंगे लेकिन गिंती नहीं कभी खतम होगे इस वजा से हैं इन्फिंटिव कहते अनंध जो कि कभी हम प्राप्ट कर ही नहीं पाएंगे कि अनंत कॉण सी संख्या है क्यूंकि आप माली जी आप कह रहें कि सात अनंत के बाद तो आठ वह जाएगा आप माली एक करोड करहेंց आप कह से करोड एक हो जाएगा आप कर अरबलों हो जाएगा च ribeb पूर्ड संख्या जिसे हम इंगलिज में कहते हैं होल नंबर अब यह होल नंबर में क्या होता है कि यही प्राकृतिक संख्या और इसमें एक और एड़ हो जाता है सुन्य जीरू सुन्य एक दो तीन चार पांच ऐसे करते हैं वे आपका इन्फिंटिव अनंद तक यह होती है हमारी पूर्ड संख्या यह हमारी कौन चंख्या है पूर्ड सम्ख्या है तो से धिनोड करते हैं किसे करते हैं यन से इसको दर्साते और पूर्ड संख्या को हम लोग डबलू से दर्स आते हैं और देखेगा यहां पर हमें दिख रहा है कि यह जो प्राकृतिक संख्या है वही तो यहां पर भी है मतलब कि हम कह सकते हैं कि जितनी प्राकृतिक संख्याएं होती हैं वे सारी पूर्ड संख्या भी होती है देखेगा यहां आपको साथ तौर से दिख रहा है कि यह जहां पर जो भी प्राकृतिक संख्या है एक दो तीन चार पांचे साथ इंफिंटिव तक उसी तरह से यहां पर भी एक दो तीन चार पांचे साथ इंफिंटिव तक जो की क्या है हमारी पूर्ड संख्या है और ध्यान दीजी का अब यह रहाँ सुनी सुनी जो है क्या है यह हमारी पूर्ड संख्या है क्या है नहीं लिखा है मतलब की सूनी क्या है एक प्राकृतिक संख्या नहीं है सूनी क्या है एक प्राकृतिक संख्या नहीं है बलकि वह क्या है एक पूर्ड संख्या है इतनी बात की लिए आप लोगों को यह पता होना चाहिए प्राकृतिक संख्या क्या होती है पूर्ड संख्या क तो होता क्या है कि यही बच्चे जो serious नहीं इस चीज को लेते हैं जाके वो आगे one day exam में या फिर किसी भी competitive exam में बैठने जाएंगे इनी सब छोटी छोटी चीज़ों को बारी चीज़ों को जो है वो लोग नहीं ध्यान दे पाते हैं और उनसे बहुत mistake होती है और उनको उस time बहुत मेहनत करनी पड़ती है इतनी मेहनत करने के बावजूद भी वो लोग कुछ लोग shuffle होते हैं और कुछ लोग आशफल ही रह जाते हैं क्यों क्योंकि वो लोग यहां पर ध्यान नहीं दिये रहते हैं तो आप लोग ऐसा मत करिएगा अब देखिएगा हमारी पहली क्या इंटीजर अब देखिए पूर्डान संख्या क्या होती है कि पूर्ड संख्या पूर्ड संख्या और प्राकृतिक संख्या के निगेटिव मतलब रिडात्मक संख्याओं को हम पूर्डान कहते हैं मतलब आप लोग समझेगा देखिएगा पूर्डान किसे कहते हैं हमने क्य क्या प्राट प्राकृतिक संख यो के रिडद माग अब रिडद मलें दीव संखें निगेटीव मतलब माइनस में फिंटेव फिर डाल डाल ऐसे करते हुए हम चली जाएगे यहां पर ले लीजे, माइनस 4 माइनस 3 माइनस 2, माइनस 1 और मैंने क्या कहाओ? कि पूरर्ण संख्या, पूरर्ण संख्या कौन-कौनसी होती है, पूर्ण संख्या क्या अग्यों होती है, एक, दो तीन, चार ऐसे करते हुए आपका इन्फिनिटिव तक कहां तक इन्फिनिटिव तक यह हमारी इतनी संख्याएं कौन शी हो गए यह हमारी संख्याएं होगी पूलडांग इंटीजर अब देखिएगा यहां पर हमारे हमें जो है क्या क्या चीज़ें ध्यान देनी हैं जो आपके एक्जाम में आते हैं जो आपक प्रक्रतिक संख्याएं पूर्ड संख्याएं होती है या नहीं होती है या फिर पूर्ड संख्याएं पूर्ड रांग होती है या नहीं होती है इस परकार से कोशन आपके बनते हैं और वह सब कब आपको आएगा जब आप लोग यहां पर अच्छे से ध्यान दिये रहेंगे देखेगा को अब मेरे कहने का मतलब क्या है यहां पर अगर मैं यह कोई कि यह जो पूरड संख्या है पूर्ड संक्या है पूर्ड में जीरो एक दो तीन चार अनंत्र तक है हम लोग बोलेंगे हाँ है मतलब कि यह जितनी पूर्ड संख्याएं होती हैं वे सारी संख्याएं पूर्डांग भी होती हैं यहां तक बात की लिए रुई देखे और यह पूछा जया आप से क्या प्राकृतिक संख्याएं जो हैं वे पूर्डांग भी होता है तो आप लोगों का एंसर होगा जी सर हाँ होता है क्योंकि दिखे प्राकृतिक संख्याओं में आता क्या है एक दो तीन चार पांच छे साथ ऐसे करते हुए अनंत्र तक ह हम लोग जाते हैं अब फिर देखेंगे क्या पूर्डांक में हमारा जो है एक दो तीन चार पांच ऐसे अनंत तक है हम लोग कह रहे हैं यह सर है मतलग कि जितनी प्राक्तिक संख्याएं है वे पूर्डांक भी होती है प्राक्तिक संख्याओं को हम पूर्डांक भी कह सकते हैं अब उसी का उल्टा आप लोग कहिए क्या हम लोग पूर्डांक को पूर्ड संख्या कह सकते हैं तो एंसर होगा नहीं सर क्यों नहीं क्योंकि पूर्डांक में हमारा माइनस में है माइनस में इंफिनिटिव मतलब अनंत से लेके और फिर माइनस वन तक है जो कि पूर्ड संख नहीं हो सकती हमारी पूर्डांग जो पूर्डांग है वे सारे के सारे पूर्डांग पूर संख्या नहीं हो सकती इतनी बात की लिए अब यहीं पर यह भी पूछा जा सकता है आपसे क्या पूर्डांग जो होते हैं वे प्राकृतिक संख्याइं हो सकती हैं देखे तो हमारा एंसर होका नहीं सर क्यों क्योंनाहीं क्योंकि इसमें देखेगा मानस दिया गया अनंद 4321 यह सारी इथर माइनस में संक्याइइ हैं और इसमें 0 भी दिया गया है जो कि यह इतनी संख्याइब जुक्राक्टिक संख्याइब क universes नहीं हैं Tutup कैसे हैं कि हमारे पूर्डांग जो होते हैं वे प्राक्रतिक संख्याएं होती हैं नहीं कह सकते ना लेकिन हम यह कह सकते हैं कि प्राक्रतिक दिक्संख्याइं पूरण को होती हैं क्यूंकि पूरण के अंतरगत सारी की सारी और दिक्संख्याइं आ जाती है यहां तक बात के लिये अगया हूद जिस आरे कोशन आप लोगों के őख्यों और सारे के साथ तो दोफले आता है परिमे परमेशंख्या क्या है तर चौनर हमार है परिमेशंख्या अब लोग बिल्कुल भी यह नहीं कहेंगे कि नहीं बहुत रफतार से बहुत जादा ले पिखेली क्यों कि आप और सक् Bapt तिक और आप अराम से एकडम देखेंगे और पूरे ब्सनार से समझ सम चलंगे और आप लोगों कही कोई प्रॉबलम होगी तो आप यहां पर कोई फ्रॉबलम है यहां पर दिक्षत है हम आप लोगों को पूरी कोशिश की फिर बतानी है से कि आप लोग कहीं पर भी कोई दिक्कत ना रह जाए क्योंकि अभी अगर इस टाइम आप लोगों को प्रॉब्लम बची रह गई तो वो भविश्य में खतम होने के लिए बहुत दिक्कत होगी हमेशा कहीं ना तो कहीं आपको प्रॉब्लम क्रियेट करती रहेगी जो कि हम न संख्या है परी में संख्या रेशनल नंबर कौन सा नंबर है रेसर रेशनल नंबर पर्मेश संख्या अब देखेए परहत्या क्या होती है वे संख्या ये यह निम वलिख सकते हैं वह संख्या साथ में ये भी होना चाहिए कि ये जो Q है इसके बराबर 0 नहीं होना चाहिए अब इसके बराबर 0 क्यों नहीं होना चाहिए इस चीज को हम आप लोगों को समझाएंगे जिन संख्याओं को हम PYQ के रूप में लिख सकते हैं उसे परिमेश संख्या कहते हैं लेकिन Q not equal 0 ये जो साइन बना है ये जो चिन बना है पर आबर दे हैं इस तरह से और इसको क्रॉस कर दिया गया है काट दिया गया है इसका मतलब होता है नाट इकोल मतलब बराबर नहीं है मतलब क्यों बराबर जीरो नहीं है ठीक इसका आप लोग मतलब समझिएगा ठीक देखेगा अध ऐसा क्यों होता है कि क्यों बराबर हम जीरो नहीं ले सकते पी वाई क्यों के रूप में अगर हमें लि पर्मेर्श सं्ख्या देखिछे यह पी औ Cameron एक परमेर्श संख्या अब क्या स्क्रांगे guys 6 हम कहों देखिदे यह ने हमारी यह पर्मेर्ष संख्या अब यह पर मेश्च खेंगी ख दें तो क्या कोई अंतर अधा हम देख पाँच में अगर आप एक से भाग दे रहे हैं तो कितनी बार ले जाएगे 5 बार और यहां पर बार लिखेंगे 5 और यहां पर आपका आज आएगक माइनस करके सुनें थो आपका एंसर कितना वाल पाच कि पाँच को हम क्या 5 बटल सकते हैं और हमने क्या कहा थे Q के बरावर नहीं होना चाहिए 0 बाकी Q के अस्थान पे कोई भी संख्याइं हो सकती है ठीक परमिर संख्या जिसे हम PYQ की रूप में लिख सकें जहां पर P और Q होते क्या है पूर्डांग होते हैं अब पूर्डांग क्या होता है अधी मैंने पीछे बताए आपको पूर्डा ठीक इसी को हम इस तरह से मैथ में लिखते हैं मैथ में या फिर मैथ में और भी बहुत जगहों पर लिख सकते हैं इसको तो इसको जल्दी लिखने के लिए हम फास्ट लिखने के लिए हम इसको ऐसे ऐसे लिख देते हैं इसको हम कहते हैं एंड ठीक स्वरी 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 एंड ठीक देखेगा अब पी एंड क्यों यह सारी संख्या हमारी क्या होते हैं यह किसमें होने चाहिए पूर्डांग में पूर्डांग यह क्या होने चाहिए पूर्डांग और पूर्डांग मैंने आपको बता ही रखा है ठीक और मैंने साथ में यह भ पूर जीरो अब यह मत कहिएगा आपकी सर आपने बताया था कि सब पूराम होने चाहिए और जीरो भी पूराम मैंने साथ में यह भी बताया कि क्यों नाटिक पूर जीरो ठीक तो चलिए आगे मैं आप लोगों को इस पे समझाने की कोशिच कर रहा हूं पूरे अच्छे से कि यह परमे संख्याएं आप लोग पहचानेंगे कैसे परमे संख्याएं होती क्या है हमने क्या कहा कि इसको हम लिखेंगे पी बाई क्यू की रूप में और यह पी और क्यू जो है पूर्डांग होना चाहिए क्या होना चाहिए पूर्डांग अब पूर्डांग में आपके क् यहां पूरोडांग पूरांग में क्या आते हैं मायनस में आ जाता है मायनस इंफिंटिव से ले के मायनस 3-as2-1 करो से 0 फिर 1 2 3 ऐसे करते हो एनंत इनमें इसे कोई भी संच्चा अगर यह रही है पी और क्यू ये क्या हो सप्ता ये हो सकता है ठेक पूढ़ांग हो सकता है मतलब पी बराबर ये पूढ़ांग और क्यू का भीमान हम पूढ़ांग ले सकते हैं लेकिन क्यू बराबर हम जो है पूढ़ांग में सिर्फ क्या नहीं लेंगे जीरू क्यू नाट इक्वल जीरू तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि पर्मिय संख्या है कौन सी होती है पर्मिय संख्या देखे जैसे कि अब हम कह रहे हैं पीवाई क्यू की रूप में लिखना है तो पी के स्थान पी मिनने से कोई भी संख्या ले जाए कोई भी संख्या ले लिजी ना पीके स्थान में क्या लिख नोट करके याद रखेगा कि जीरो हमारी क्या है ये परीमेर सभ्या है ठीक और भी देखी खा जैसे क्षिक आप से स कह दिया जह सिर्फ कि − 3 क्या है टाइक प्रमे संख्या या नहीं है अन्सर होगा सर्व है Ond akhir पर में संख्या क्यूं कि इसकी बटें लीख सकते 1990 पर फिर Heudes फिर भी − 3 ही रहेगा जैसे आपसे कह दिखें कि 4 क्या परमेशंख्या है यस परमेशंख्या है पाच क्या एक परमेशंख्या यस परमेशंख्या है एक क्या परमेशंख्या है जीरो सुने सुने क्या एक परमेशंख्या हाँ यह एक परमेशंख्या है क्यूं क्यूंकि हम इसमें बटे में एक लिख सकते हैं और एक से भाग देंगे हम तो भी इसका मान सुन्य ही आएगा इतनी बाल की लियर चलिए आप से अप उमीद हम करते हैं कि आप लोगों को परमेश संख्या यह समझ में आ गई होगी अब आप लोगों को परमेश संख्या में यह बताना है कि आकिर हम क्यों नाट इक्वल जीरो बलब क्यों बराबर हम परमेश्ण है हम देखने सो दिखां को ह tarp ज्यांधी जी अंदी घर अपर कि माले जीए यहीं भाई क्यों की रूप में मुझे लिखना है न दब त цен से Rs न तो मालीजी मैं पी वरबर क्या ले लिखता हूं पाच अब क्यों क्यों आतने मैं माली जी जीरो रखी दिया Q बरावर में क्या रख दिया? 0 तो अब बताइए ये एक पर्मियस संख्या है कि नहीं है? तो answer आपका होगा कि सर पर्मियस संख्या तो नहीं है क्यूंकि आप लोगने book में अभी पड़ा और मैंने भी अभी बताया कि Q बरावर 0 नहीं होना चाहिए लेकिन क्यों नहीं होना चाहिए यह बताईए अब मैं कहूं कि बताईए अगर हम 5 में 0 से भाग दें तो हमारा यहां पर जो answer आएगा वो क्या आएगा यहाँ पर answer हमारा 5 आएगा एक आएगा अनन्त आएगा या फिर क्या आएगा कोई बताएगा यहाँ पर हमारा answer क्या होना चाहिए तो हमारा यहाँ पर answer होना चाहिए sir इसे हम परिभासित नहीं कर सकते आप लोग यह भी बोल सकते है सर ये हमें नहीं आता या फिर ये भी बोल सकते हैं सर इसे आप नहीं जानते हैं मतलग इसे हम लोग नहीं जानते हैं इसके बारे में हमें कोई आइडिया नहीं है हमारे जो गर्तग्य हैं बड़े बड़े गर्तग्य वे भी इस चीज को नहीं अभी तक define कर पाए हैं कि इसका answer क्या होगा यह आप परिभासित है अब आप परिभासित कैसे है देखिएगा ध्यान दीजिएगा अगर हम 0 से 5 में अगर यहां पर हम भाग दें अगर 0 से 5 में हम भाग दें तो बहुत सारे बच्चे होंगे किसर एक आएगा यहां पर बहुत सारे बच्चों का answer किसर यह आएगा माली जीए हम एक बाल ले तो 0 एक पाड़ा गाए फिर हमारा पांच आ गया क्या गया पांच माली जीए कोई बच्चा ऐसा होगा वो कहेगा किसर नहीं एक बार मत ले जाएए चली एक हजार बार ले जाएए हम फिर सोनी का गुड़ा एक हजार में करेंगे फिर भी मारा सोनी आया तो यहां पर अदर अदर बच्चों के अलग अलग बच्चों के अलग अलग आएंसर आएंगे और सब के यह गलत ही होंगे बताईए यहां पर बहुत सारे बच्चे होंगे सर अनंत बार ले जाएए अनंत बार तो हम फिर अनंत बार क्या है ता अनंत आपको कुछ पता है क कि क्या होता है अनंत नहीं पता है तो हम इसको क्या कहेंगे सर यह आप परिभासित है मतलब अंडिफाइन है आप परिभासित अंडिफाइन है ठीक यह आप परिभासित अंडिफाइन मतलब किसी भी संख्या में हम जीरो से भाग देंगे तो क्या है आप परिभासित कियो घर होगा कि हम आन् settlement क्यूंकि यह परिभासि थी नहीं है छिक इसी बडाएस यह बड़े जुए यह QEE 2 लेकिन अगर पूछ दे क्यूं ली जीरो जीरो क्या है सुनि क्या है तो सुनि निंचिया क्या है ह İsंद्न की करना है क्यों आंके सुनी के बट्टे में एक लिख देते हैं और फिर देखिए कि हम यहां पर सुनी में अगर हमें भाग करना है एक से तो इसे तो एक डिक देखेगा हो लोग को यहां तक हमने बता दिया कि परेमेश संख्या हैं क्या होती हैं ठी além आप लोग को आज क्या क्या और बताया हमने आप सब्सक्राइब और तुल्यश्जरा और शचाम और तुल्य जो तुल्य कि है सब्सक्राइब है इस उसके बराबर हो उसी के जैसा हो है जैसे हमाते कहीं कि आपके ऑब नहीं दिया है evalu जहते है एक बटए-3 के तुल्य पर Snaghyya तो तुल्य परव्य संख्या कैसे निकालते हैं ए कि संख्या से किसी एक संख्या से हम इसके आंश में भी गुड़ा कर देढंगे और उसके बाद जो परव्य संख्या प्राप्थ होगी ओ एक बटे three के तुल्ले परिवेश रेप्राप्त होगी का तुल्ले मतलब इसके बराबारी परिवेश रेप्राप्त होगी मेरी बात समझ में आ रहे है देखेगा जैसे एक में चाहीक इसमें ही जो है एक बटे के तुल्याी ही है क्यूंiblिक्टे ही पराद कआठे तु काटेंगे clear आपका फिर की आजाएगा एक बटे तीन आज आ जाएगा या फिर मैं कहुंँ इसी एक बटे तीन में ओपर जो हिए श्याइश गुड़ा कर दिजिए और नीचे भी श्याइश कर दिजिए ये बटे अठारा यह उसके तुल्य है एक बंटте 6 के तुल्य है बस्त इसका मात्र ही मतलब है और भी देखेगा यह तो गुडा करने प्या आ गया लेकिन हम यह भी कह सकते हैं 달 साइट किसी परियं संक्या में किसी एक ही संध्या से उसके अंसम् हो मोद और उसके हर में दिया है माइनस 50 बटे 110 अब इसमें माली जी कि हम 50 में अगर 2 से भाग दे देंगे 50 में अगर 2 से भाग देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा माइनस पचीस और फिर मैंने क्या करा जिस संख्या से अंस में भाग देंगे उसी में भाग देंगे हर में अगर हम दो से भाग देंगे तो हमारा कितना आ जाएगा पच्छिपन अब यह 25 बटे पच्छिपन जो है हमारे किस के तुल्य है माइनस पच्छाष बटे 110 के तुल्य मैंनस 25 बटे पचपन ठीक ये जु परिमेश प्रिमेश संख्या के तुल्य मतलब बनाबर है अब देखें जैसे माने जिसे मैं आगर कहूं इसमे पांसे भाग देजिए अंस में 5 से भाग दीजिए हर में भी 5 से बहाग असमें 59 आप कितना जएगा माइनस 59 और और फ्लेविक इसी के तुली पान बिशेस नहींए अप लोगो बहुत आसानी सी समझ में आ गया होका ठीक आप लोग इसको एक वार जरूर पर ही होंगे एक बार इसको जरूर रिवाइज करिएगा सिर्फ आप लोगों को रिवाइज करेंगे तो आपको सिर्फ 10-15-20 मिनट ही लगेंगे लेकिन आप यहीं सोचेंगे कि अभी तो एक ही वीडियो है चलिए थोड़ा खेल लेते हैं मस्ती कर लेते हैं फिर पढ़ते हैं आप लोगों को ही बोररींग लग सेने लगेगा क्यों कि मैं तो प्रेड़े पढ़ा हूंगा न आप लोगों को यह के क्लास करते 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 कती बोज hor गाईगा बहुत सारे बच्चे होते कह रेंभी एक्जाम दो बहुत दूर होई दूर करते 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 उनका यह खालत हो希望 कि बचता मेंना अब वो इतनी जादा हो जाते हैं कि इसे पढ़ा जाया चालत से खराब हो जाती है हंख सेमें हाथ देखेगा लंट चली गई थं क्योंकी हमारे हाँ 12 बहुत तेजी से होने लगी थी तो ने इंवेटर on किया है तो आप लोगों से परेस कहने का मतलब यह है कि आप लोग रिवीजन जरूर करेगा यह नहीं कि यूटूब पे फिरी क्लास मिल रही है तो आप लोग रिवीजन ना करेगे सबसे बड़ी प्रॉब्लम में ही आप लोगों के होती ही कि चलिए फिर हम लोग कल मिलते हैं जय हिन्द आप लोग कोई प्रॉब्लम आए तो जरूर कमेंड करेगा ठीक है जय हिन्द